Hello students, welcome to Engineer's Pathshala. आज हम लोग जो लेक्चर पढ़ेंगे वो सेकंड लेक्चर होगा square root and cube root का। फर्स्ट लेक्चर जो अटेंड करके नहीं आया है वो अटेंड करना बहुत ज़रूरी है, मस्ट है, ठीक है। उसको अटेंड करो तभी इस लेक्चर का कोई मतलब होने वाला है, ठीक है। आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो टिप्स एंड ट्रिक्स जो कल मैं बताया था और जो भी कंसेप्ट था उसी के बेसिस पे हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो अगर लेक्चर अटेंड नहीं किया हो फर्स्ट लेक्चर उसका तो अटेंड करके आ जाओ। तो आज का क्वेश्चन लिखना, फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें आपको बोला गया है कि फाइव सेवन थ्री टू में कौन सी छोटी सी छोटी संख्या, ठीक है, कौन सी छोटी से छोटी संख्या, बस लिख देता हूं मैं, छोटी संख्या जोड़ दें कि प्राप्त जो क्या है योगफल है, प्राप्त योगफल क्या बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए। इंग्लिश में अभी बता रहा हूं मैं, पूर्ण वर्ग बन जाए, ठीक है। तो फाइव सेवन थ्री टू क्या है, कोई सा भी नंबर है, ठीक है। इसको मेरे को क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, इसमें मैं क्या चीज़ को ऐड कर दूं, क्या कौन से नंबर को ऐड करूं, कौन से छोटी से छोटी नंबर ना ऐड कर दूं जिससे वो क्या बन जाए, जिससे वो क्या बन जाए, पूर्ण वर्ग। पूर्ण वर्ग मतलब क्या होता है, पूर्ण वर्ग मतलब क्या होता है, वर्ग मतलब स्क्वायर बन जाए, ठीक है ना, किसी नंबर का स्क्वायर बन जाए वो, ठीक है। तो कल का मैं कंसेप्ट क्या बताया था मैं आपको, जब भी पता करना रहे कि आ, कोई सा भी नंबर किस किस नंबर का स्क्वायर है, तो उसके लिए हम लोग गुणनखंड विधि पढ़ते थे जो स्कूल में पढ़ते थे, ठीक है। पूरा हम लोग निकाल के देखते थे वो किसका स्क्वायर बनता, पेयर बनाते थे, है ना। तो वो सब हमको नहीं करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इससे सबसे निकटतम वैल्यू खोजो जिसका ये स्क्वायर हो सकता है। अगर नहीं पता रहता तो कैसे करते हैं हम लोग, जैसे कि बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, ये सब का तो हम लोग स्क्वायर पता कर सकते हैं ना। तो ये क्या है, पाँच हज़ार से चालू हो रहा है, तो साठ का स्क्वायर कितना होता है, थर्टी सिक्स हंड्रेड। सत्तर का स्क्वायर कितना होगा, सत्तर का स्क्वायर कितना होगा, उनचास सौ, मतलब कि चार हज़ार नौ सौ। और अस्सी का स्क्वायर कितना होगा, अस्सी का स्क्वायर होगा सिक्सटी फोर हंड्रेड। हमको कौन सा वैल्यू दिया गया है, फिफ्टी सेवन हंड्रेड के आसपास आ रहा है, मतलब इन्हीं दोनों के बीच में कोई सा वैल्यू होगा जिसका स्क्वायर होगा, ठीक है। वैसे तो फिफ्टी सेवन थर्टी टू किसी का स्क्वायर नहीं है, लेकिन हमको वही चीज़ तो पता करना है कि क्या चीज़ उसमें जोड़ूं कि वो क्या बन जाए, किसी नंबर का स्क्वायर बन जाए। तो आप देखते हैं सेवेंटी फाइव किसका स्क्वायर है, तो मैं तरीका बताया था स्क्वायर जल्दी से जल्दी निकालने का, ठीक है। तो आठ ही साथ ही कितना हो जाएगा, छप्पन। अब यहाँ पर हम लोग एकदम उसके निकटतम वैल्यू में पहुँच गए हैं। अब क्या करते हैं, सेवेंटी सिक्स करके देखते हैं। सेवेंटी सिक्स का स्क्वायर क्या होगा, क्या बताया था मैं ट्रिक, छः छः छत्तीस, साथ ही साथ ही उनचास, और उसके बाद फिर छः सत्ते बयालीस दूरी चौरासी, मतलब अपने को क्या मिल गया है, नौ आठ कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा ना, और उसके बाद एक पाँच, मतलब फिफ्टी सेवन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स स्क्वायर है, किसका, 76 का स्क्वायर है, लेकिन मेरे को वैल्यू क्या दिया गया है, 5732 क्वेश्चन में दिया गया है। मेरे को क्या चीज़ जोड़ना पड़ेगा कि वो पूर्ण वर्ग बन जाए, और जो कि किसका होगा, 76 का होगा, तो दोनों को घटा दो, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, 44। तो 44 ही हमारा आंसर है। आप क्वेश्चन को पढ़ लो, क्या बोला था, 5732 में कौन सी छोटी छोटी संख्या जोड़ें, तो 44 नंबर वो छोटी छोटी संख्या है जिसको जोड़ने पर, किसमें जोड़ने पर, 5732 में क्या बन जाता है, वो पूर्ण वर्ग बन जाता है, स्क्वायर बन जाता है, किसका, 76 का। ये पहला क्वेश्चन था, इसलिए एकदम डिटेल से आसान में समझाया हूँ। ट्रिक वगैरह कल हम लोग पढ़ चुके हैं, इसलिए आज बताने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग देखते हैं सेकंड नंबर का क्वेश्चन आज का। ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, जल्दी से बनाओ। एटी सिक्स, देखो होमवर्क भी बोलता हूँ, जल्दी से बनाओ भी बोलता हूँ, इसलिए मैं बोलता हूँ क्योंकि हर बार मैं बोलता हूँ होमवर्क भले बोल देता हूँ, लेकिन आपको यहीं पर बनाना है, ठीक है। 86 में सेम क्वेश्चन है, जो प्रीवियस क्वेश्चन था ना, मैं कौन सी छोटी छोटी संख्या जोड़ दूँ, ठीक है, ऊपर वाला क्वेश्चन क्या था, इसमें कौन सी छोटी छोटी संख्या जोड़ दूँ कि वो क्या बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए। तो सेम क्वेश्चन है, ठीक है, सेम क्वेश्चन है, इसका आंसर बताओ जल्दी से। अच्छा, इसमें एक बस बदलाव कर देना, उसमें जोड़ लो था, इसमें घटा दो है, ठीक है, जोड़ लो भी, एक काम करना आप लोग दोनों करके देखो, इसमें कौन सी छोटी छोटी संख्या जोड़ूं या फिर कौन सी छोटी छोटी संख्या घटाऊं, तो क्या बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए, ठीक है। तो घटाने वाला काम अभी कर लेते हैं, जोड़ने वाला काम आप लोग घर में करना, ठीक है। करें सॉल्यूशन स्टार्ट करें इसका, ठीक है। सबसे पहले तो खोजो कि इसके आसपास कौन सा नंबर है जो किसी का स्क्वायर होता है। सबसे पहली बात, 90 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 8100 हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब 95 का स्क्वायर करके देखते हैं तो ये हो जाएगा आपका पाँच हम पच्चीस और कितना हो जाएगा 90, ठीक है। मतलब इन्हीं दोनों के बीच में है वो कोई सा वैल्यू। तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि 92 के आसपास ये वैल्यू अगर मैं करूँ तो दो दूनी चार और नौ निया कितना हो जाएगा इक्यासी, नौ दूनी अट्ठारह दूनी छत्तीस, चार छः और ये चार आठ, मतलब देखो लगभग आ गया ना 8500 के आसपास वैल्यू, बस यही तो वैल्यू है वो। तो मैं क्या करूँगा, सीधी बात 6560 में ये क्या था क्वेश्चन में दिया वैल्यू है 8560 में क्या चीज़ को घटा दूँ, तो इन दोनों को अगर मैं घटाऊंगा तो वो चीज़ मिल जाएगा। अब ये दोनों को घटाओ कितना वैल्यू आएगा, इन दोनों को घटाने से लगभग कितना आ गया, 96 आ गया ना, तो 96 योर आंसर. तो 96 को अगर मैं 8560 में घटा दूंगा तो वो कितना बन जाएगा, 8464 बन जाएगा, जो किसका स्क्वायर है, 92 का स्क्वायर है, ठीक है। ऐसे ही आपको बनाना है। ये अभी भले टाइम लग रहा है लेकिन आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो एकदम क्लिक हो जाएगा आपके दिमाग में और जल्दी जल्दी बनने लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, चलो आ, अब एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, चार अंकों की छोटी छोटी लिखो, चार अंकों की छोटी से छोटी चार अंकों की छोटी छोटी वर्ग संख्या ज्ञात करना है, वर्ग संख्या ज्ञात करना है। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको, देखो फोर नंबर डिजिट, लेकिन स्मॉलेस्ट फोर नंबर डिजिट अपने को पता करना है जो कि क्या हो, किसी नंबर का स्क्वायर हो। ठीक है, तो आप लोग इसको कैसे बनाएंगे, पहली बात तो चार नंबर नंबर की जो छोटी छोटी संख्या क्या हो जाएगी, एक हज़ार हो जाएगी, है ना। तो एक हज़ार से बड़ा लेकिन सबसे छोटा कोई सा वैल्यू अपने को खोजना है। ठीक है, याद आ गया क्या, कोई सा नंबर याद आया आपको? एक हज़ार चौबीस किसका स्क्वायर होता है, एक हज़ार चौबीस किसका स्क्वायर होता है, मेरे ख्याल से थर्टी टू का स्क्वायर होता है। अगर नहीं पता है तो आप लोग कैसे बनाएंगे, सबसे पहली बात आपको तीस तो पता होगा, तीस नौ सौ का स्क्वायर होता है, लेकिन ये तो तीन नंबर का बन गया। अब इकतीस का करके देखोगे तो इकतीस भी मेरे ख्याल से कितना आता है, करके देख लो, नौ सौ कितना आता है यार, वन और उसके बाद तीन तिया नौ और तीन दूनी छः, तो नाइन सिक्सटी वन आता है। ठीक है ना, नाइन सिक्सटी वन आता है, ये भी नहीं होगा। अब थर्टी टू का स्क्वायर करके देखो तो दो दूनी चार और तीन तिया नौ, तीन दूनी छः और छः दूनी बारह, तो ये आ गया एक हज़ार चौबीस। तो एक हज़ार चौबीस आपका आंसर हो जाएगा, जो कि किसका स्क्वायर होता है, थर्टी टू का स्क्वायर होता है। और एक हज़ार चौबीस क्या है, चार अंकों की वह छोटी छोटी संख्या है जो कि किसी नंबर का स्क्वायर है, और वो नंबर कितना है, थर्टी टू है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक हज़ार चौबीस। ठीक है, अब आगे बढ़ें, अब आप लोग बनाना ना, मैं एक होमवर्क दे देता हूँ। तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करना है। <laughs> ये तो मैं ऊपर ही बता दिया ना, बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करना है जो कि किसी का क्या हो, स्क्वायर हो, जो किसी नंबर का वर्ग हो। ठीक है, ये बन गया होगा, यहीं तो बन गया होगा, कोई मतलब नहीं हुआ। आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक क्वेश्चन बनाना, अब एक क्वेश्चन बनाना जिसमें दिया है आपको 162 से किस छोटी छोटी संख्या या फिर किस संख्या, छोटी छोटी लिख लो, छोट किस छोटी से छोटी संख्या से गुणा करें, ठीक है, मल्टीप्लाई करें, आ, करें कि प्राप्त गुणनफल यानी प्राप्त जो आपका रिजल्ट है, प्राप्त गुणनफल क्या बन जाए, बोल रहा है पूर्ण वर्ग बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए। इंग्लिश में बताने की ज़रूरत है क्या, एकदम आसान है। 162 एक नंबर है जिसमें मैं किसका मल्टीप्लाई करूं, लेकिन मल्टीप्लाई करने वाला नंबर एकदम स्मॉलेस्ट नंबर होना चाहिए, छो-, वह छोटा छोटा नंबर जिससे मैं मल्टीप्लाई करूं तो जो मिलेगा अपने को वो क्या होना चाहिए, स्क्वायर होना चाहिए। मतलब ट्रेडिशनली हम लोग क्या करेंगे, 162 में मल्टीप्लाई कर करके देखते जाएंगे, 1 से करेंगे, 1 से तो करने का कोई मतलब नहीं बनता, 2 से करेंगे, फिर 3 से करेंगे, और हम लोग देखेंगे कि क्या वो, अ, स्क्वायर है किसी नंबर का। वैसे तो यहाँ पर टू से ही करोगे तो आंसर मिल जाएगा आपको, टू से करोगे तो थ्री ट्वेंटी फोर आएगा, और थ्री ट्वेंटी फोर किसका स्क्वायर होता है, अट्ठारह का स्क्वायर होता है। मतलब टू वो नंबर है जिससे मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो आपको क्या मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ऐसे नहीं बनाना है, ठीक है ना, ऐसा नहीं बनाना है। अभी तो आपको पता चल गया, लेकिन मान लो अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करता तो भी किसी के स्क्वायर नहीं होता, फिर थ्री से मल्टीप्लाई करके देखता किसी का नहीं स्क्वायर है। ऐसी करते करते आप कितने नंबर का स्क्वायर करते हो भाई, ठीक है। टाइम वेस्ट करते क्या एग्जाम में? नहीं करते, ठीक है। तो आप लोग क्या करते, एकदम आसान तरीका है इसका, 162 का गुणनखंड विधि, ठीक है। तो सीधा आप लोग क्या करना, मैं क्या बोला था, गुणनखंड विधि से जब भी सॉल्व करते हो तो सबसे छोटा नंबर से स्टार्ट करना जो कि दो होता है, ठीक है। दो से आप लोग इसको आ, कितने बार में जाएगा, दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो। अब यहाँ पर से आपको आगे बढ़ने की ही नहीं ज़रूरत है। क्यों नहीं ज़रूरत है? क्योंकि अपने को पता है कि 81 नाइन का स्क्वायर होता है, मतलब नाइन का पेयर बन गया। लेकिन यहाँ पर टू का पेयर बन रहा है क्या? टू का पेयर नहीं बन रहा है ना, तो वो नंबर क्या होगा, वो टू ही होगा, ठीक है ना। टू का पेयर बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई करोगे ना भाई, तभी ना वो किसी चीज़ का स्क्वायर होगा। नहीं समझ में आया क्या? अगर इसको पूरा सॉल्व करते, इसको पूरा सॉल्व करते तो क्या वैल्यू मिलता आपको, two into two into three into three into three into three, ऐसा करके मिलते जाता, ठीक है। तो मतलब ये पेयर बन जाता आपका, ये पेयर बन जाता, लेकिन टू का पेयर नहीं बन रहा है, इसलिए आप लोग किससे मल्टीप्लाई करते, टू से करते, तो ये आपका टू ही आंसर आ जाता, ठीक है। ये एकदम ट्रेडिशनली अगर सॉल्व करते तो ये सब आपका स्मॉलेस्ट गुणनखंड मिलते जाता, ठीक है, जो स्मॉलेस्ट मल्टीप्लायर है वो मिलते जाता। आ रहा है कि नहीं समझ में? ठीक है, थोड़ा स्मार्ट खेलोगे तो कैसा खेलोगे, आपको पता है कि नाइन का स्क्वायर होता है एटी वन, तो उसके बाद जो बचा वैल्यू है वो टू है, तो टू से ही मल्टीप्लाई करोगे ना भाई, ठीक है। आगे समझ में एक और क्वेश्चन बनाओ, चलो एक और क्वेश्चन बनाओ। Six seventy five, six seven, same question है, सिक्स सेवेंटी फाइव में मैं कौन सी छोटी छोटी संख्या जो ऊपर लिखा था ना वही है, कहाँ गया, यहीं पर बनाओ, चलो यहीं पर बनाओ, यहीं पर मैं लिख देता हूँ। इसके जगह में ना बस 162 के जगह में क्या कर दो, 162 के जगह में 675 कर दो। 675 से मैं कौन सी छोटी छोटी संख्या को गुणा करूँ कि प्राप्त गुणनफल क्या बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए, ठीक है, पूर्ण वर्ग बन जाए। अब मैं क्या करूँगा, 675 में मैं किसका मल्टीप्लाई करूँ आए कि वो पूर्ण वर्ग बन जाए, तो उसके लिए आप लोग क्या करेंगे, स्मॉलेस्ट नंबर तीन से जा रहा है क्या आपका, तीन से जा रहा है क्या, जा रहा है, तो करो तीन दूनी छः हो जाएगा, तीन दूनी छः, तीन पंच पंद्रह। अब यहीं पर पता चल गया कि ये किसका स्क्वायर होता है, पंद्रह का स्क्वायर होता है। आगे बढ़ने की नहीं ज़रूरत है, तो तीन बेचारा अकेला बच गया, तो जाहिर सी बात है ये तीन का पेयर बनाना पड़ेगा मेरे को, मतलब तीन ही वो नंबर है, तीन ही वो नंबर है जिससे क्या हो जाएगा आपका ये पूरा पूरा चल देगा, मतलब कि स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है, आया कि नहीं समझ में? अब नेक्स्ट क्वेश्चन करें। अब थोड़ा सा ठीक ठाक क्वेश्चन करते हैं, ये तो एकदम आसान क्वेश्चन था। 2028 में सेम क्वेश्चन है, लेकिन इसमें भाग करने के लिए बोला है। अभी तक मल्टीप्लाई करना बोलता रहता, अभी क्या बोल रहा है, भाग करने बोल रहा है। लिख देता हूँ मैं क्वेश्चन को, किस छोटी से छोटी संख्या से भाग दें, पहले क्या था, मल्टीप्लाई था, वही बोल रहा था मैं, भाग दें कि प्राप्त भागफल क्या बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए। ठीक है ना, पूर्ण वर्ग बन जाए। आ रहा है कि नहीं समझ में? मैं किस छोटी छोटी संख्या से भाग दूं कि वो पूर्ण वर्ग बन जाए। सेम मेथड है, क्या करना है, 1028। अब क्या करना है आपको, दो से दो एकम दो, दो शून्य शून्य, दो एकम दो, दो चौक आठ, फिर दो से जाएगा, दो पंचे दस, स्मॉलेस्ट नंबर से पहले करना है, बोला हूँ ना, दो पंचे दस, दो सत्ते चौदह। अब ये किससे जा रहा है, तीन से जाएगा, फिर तीन एकम तीन हो जाएगा, और उसके बाद फिर तीन छंगा अट्ठारह हो जाएगा, और तीन या सत्ताईस। उसके बाद आगे करने की ज़रूरत है क्या, क्योंकि आपको पता है कि ये तेरह का स्क्वायर होता है। अब दो का पेयर तो बन रहा है, लेकिन कौन सा भाई साहब अकेला छूट जा रहा है, तीन अकेला छूट जा रहा है, मतलब तीन वो नंबर है जिससे आप डिवाइड करोगे तो क्या बन जाएगा, ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा। अच्छा, ये ऐसा क्वेश्चन होता कि कौन से नंबर से डिवाइड करें वो भी बताओ और पूर्ण वर्ग भी बताओ, मतलब वो नंबर बताओ जिसका ये पूर्ण वर्ग है। तो उसके लिए क्या करते हैं आप लोग, तेरह मल्टीप्लाइड बाई ये दो का पेयर बन रहा है तो दो बाहर आ जाता, ठीक है, तो तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस वो आंसर हो जाता जिसका ये पूर्ण वर्ग होता। ठीक है, मतलब नहीं समझ में आया क्या, एक हज़ार अट्ठाईस में अगर मैं तीन से डिवाइड करूँगा तो कितना वैल्यू आएगा, तीन से करो, तीन छंगा अट्ठारह, ठीक है, तीन छंगा अट्ठारह हो जाएगा और तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, और उसके बाद फिर कितना बचेगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन छंगा अट्ठारह, मतलब सिक्स सेवेंटी सिक्स बच गया ना। अब ये सिक्स सेवेंटी सिक्स किसका पूर्ण वर्ग होता है भाई, छब्बीस का होता है ना, छब्बीस का स्क्वायर होता है ना, तो वही चीज़ तो पूछ रहा था। तो ये मैं बोल रहा हूँ कि आपको और अगर थोड़ा सा टफ पूछना चाहे तो आपको ये इस वैल्यू को पूछ सकता है कि वो किस नंबर का पूर्ण वर्ग है, तो आपको ऐसा निकालना पड़ेगा। ठीक है, आ रहा है कि नहीं समझ में? चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन बनाना। अब एक होमवर्क दे देता हूँ, या फिर यहीं बनाना होगा यहीं बना लेना। क्या है ये, तेरह हज़ार पाँच सौ, सेम क्वेश्चन है, मैं किस छोटी छोटी संख्या से भाग दूँ, पूरा क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि वही सेम क्वेश्चन है। तेरह हज़ार पाँच सौ में मैं किस छोटी छोटी संख्या से भाग दूँ कि जो रिजल्ट होगा या फिर प्राप्त भागफल होगा वो किससे जाएगा, आ, मतलब पूर्ण वर्ग बन जाएगा। वो क्या बन जाएगा, पूर्ण वर्ग बन जाएगा। ठीक है, तो इसमें सब चीज़ निकाल के बताओ तो मेरे को। इसमें ये बताओ कि वो नंबर कौन सा है जिससे भाग देना है, इसमें ये बताओ कि वो पूर्ण वर्ग कितना है, ठीक है, इसमें ये बताओ कि वो किसका पूर्ण वर्ग है, तीनों चीज़ बताओ। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तेरह हज़ार पाँच सौ करेंगे, उसके बाद दो से डिवाइड करेंगे। अच्छा, एक मिनट रुकना, पूर्ण वर्ग चलो बना लो, ठीक है ना। पूर्ण वर्ग वाला ये वाला क्वेश्चन होमवर्क कर लेना, एक मैं थोड़ा सा मॉडिफाइड कर देता हूँ इसी क्वेश्चन में, इसको अभी बनाना, ठीक है ना। ये तो अभी पूर्ण वर्ग वाला हो गया, अब ये पूर्ण वर्ग की जगह में ना पूर्ण घन कर लो, ठीक है ना, मतलब अब क्यूब रूट वाला क्वेश्चन आ गया है। तो इसमें मेरे को ये बताओ कि ये पूर्ण घन बने, ठीक है ना, ऐसा कौन सी छोटी छोटी संख्या से भाग दूं कि ये पूर्ण घन बन जाए, ठीक है, ये किसी का क्यूब हो, ठीक है। तो अब इसके लिए क्या करेंगे, सेम मेथड है आपका, तो दो से हम लोग क्या करेंगे, पहले कितने बार में जाएगा, दो छक्का बारह, फिर उसके बाद फिर दो छक्का बारह, या दो सत्ते चौदह होगा ना यार, दो सत्ते चौदह, उसके बाद दो पंचे दस और दो शून्य शून्य, फिर दो से जाएगा दो तिया छः, दो तिया छः, दो सत्ते चौदह, दो पंचे दस, ठीक है, ऐसा करते जाओ। और उसके बाद फिर तीन से जाएगा ना, तीन से जाएगा, तीन एकम तीन एकम तीन दूनी छः, तीन पंचे पंद्रह, और जहाँ किसी का आपको पता चल गया कि ये कंप्लीट क्या है, क्यूब है, तो वहाँ पर रुक जाना है ना। तो तीन तिया नौ हो जाएगा और तीन चौक बारह हो जाएगा, तीन से नहीं जा रहा है क्या, पाँच नहीं जा तो रहा है, तीन तिया नौ बचा कितना दो, तीन सत्ते इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, और उसके बाद फिर कितना हो जाएगा, तीन पंचे पंद्रह, थ्री सेवेंटी फाइव आ गया है। उसके बाद फिर थ्री से करो, थ्री से जाएगा नहीं ये भी आ जाएगा, तीन एकम तीन हो जाएगा, तीन दूनी छः, तीन पंचे। अब यहाँ पर आपको पता चल गया कि ये फाइव का क्या है, वो बन जाएगा, ठीक है ना, मतलब five into five into five ये क्या बन गया, थ्री नंबर का जोड़ी बन गया ना, थ्री नंबर का जोड़ी बन गया, क्योंकि ये क्यूब वाला है। ये भी आपका तीन नंबर, तीन नंबर का जोड़ी, मतलब यहाँ से तीन बाहर निकल गया, यहाँ से पाँच बाहर निकल गया, और जो बेचारा अकेला बच गया वो क्या है, टू इंटू टू। यहाँ पर तीन नंबर का जोड़ी बन रहा है क्या, नहीं बन रहा है, तो एक और तीन ऐसा होगा जिसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो ये क्या बन जाएगा, पूर्ण घन बन जाएगा। लेकिन आपको क्या पूछा है, किस चीज़ का भाग दो पूछा है, तो इसलिए आपका आंसर ये नहीं होगा दो, आपका आंसर क्या होगा, टू इंटू टू होगा। क्या होगा, टू इंटू टू होगा। ये मैं टू इंटू टू यानी चार को अगर मैं डिवाइड कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, पूर्ण घन बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक तो तीन बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर से पाँच बाहर निकल जाएगा, मतलब पाँच तिया पंद्रह का क्यूब, ठीक है, पाँच तिया पंद्रह का क्यूब। आ गया कि नहीं समझ में? ठीक है, एक बार और बताऊं क्या इस क्वेश्चन को। इसमें आपको पूछा था पूर्ण घन बनाना है, पूर्ण घन बनाना है और किस चीज़ को भाग दो कि ये पूर्ण घन बन जाए, तो उसके लिए जो आपका जिसका तीन का जोड़ी नहीं बनेगा, ठीक है, उसी से आपका काम रहेगा, बाकी से किसी से काम नहीं रहेगा, ठीक है। और भाग देने बोल रहा है तो वो जोड़ी को पता करो और यहाँ पर से दिख रहा है आपको टू इंटू टू से डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा। और यही आपका मल्टीप्लाई का क्वेश्चन रहता तो उसमें हम लोग किससे मल्टीप्लाई करते, टू से मल्टीप्लाई करते, जिससे ये क्या बन जाता, पूर्ण घन बन जाता, ठीक है। अब आगे बन, बनाते हैं क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो वही चीज़ है लेकिन समझना चीज़ों को और बनाना। 324 वस्तुओं को 324 वस्तुओं को उनकी पंक्तियों में, पंक्ति मतलब रो में, ठीक है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रो में व्यवस्थित, व्यवस्थित किया जाता है बोल रहा है, ठीक है, व्यवस्थित किया जाता है। जितनी, जितनी लिखते जाना ना, या फिर समझते जाना जो नहीं लिखते हो, एक पंक्ति, और जैसे ही मेरा क्वेश्चन कंप्लीट हो आपका आंसर आ जाना चाहिए। पंक्तियों में वस्तुएँ हैं, वस्तुएँ हैं, पंक्तियों की कुल संख्या निकालना क्या है आपको, पंक्तियों की कुल संख्या निकालना है, पंक्तियों की कुल संख्या देखो ज्ञात कीजिए, है ना। तो आपको क्या था इंग्लिश में, अगर जिसको नहीं समझ में आ रहा है, अब देखो 324 वस्तु है, अब इसको इंग्लिश में भी क्या बताऊँ, है ना, 324 कोई सा भी थिंग्स है, ठीक है, उनकी पंक्तियों में, आ, उनको पंक्तियों में व्यवस्थित किया जाता है, मतलब 324 वस्तुओं को ऐसा अरेंज किया जाता है रो में, रो में कि उसके रो में उतने ही गुड्स हैं या फिर कोई सा भी वस्तु है, ठीक है, जितने की पंक्तियों में उनकी संख्या है, ठीक है। अब ये चीज़ को आपको समझना है, क्या चीज़ बोलना चाह रहा है, इस चीज़ को आपको समझना है, तभी आंसर आएगा, ठीक है। इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है कि सामने वाला पूछ क्या रहा है, ठीक है, और पूछ क्या रहा है समझ में आ गया तो आंसर आ जाएगा। मैं बताऊं क्या, चलो बताता हूँ, जिसको बन गया वो ठीक है, जिसको नहीं बना इधर देख लेना। वो ये बोलना चाह रहा है कि रो मतलब यही होता है ना, ये सब रो होता है, ठीक है। कॉलम में बोलता तो वर्टिकल ये सब क्या होता, कॉलम होता, आ रहा है समझ में। तो ये बोलना चाह रहा है क्वेश्चन में कि टोटल नंबर ऑफ वस्तुएं कितने हैं, 324 है। वो ये बता दिया है कि टोटल वस्तु 324 है। और ये, और सामने वाला ये भी बता दिया है कि पंक्ति में मान ले चार संख्या है, चार ठोक वस्तु है या फिर पांच ठोक वस्तु है, तो रो भी पांच ठोक है। समझ में आ रहा है। अगर किसी पंक्ति में पांच वस्तु है तो रो भी पांच होगा, अगर किसी पंक्ति में दस वस्तु है तो रो भी दस होगा। रो मतलब इधर है ना, ये रो बढ़ाते जाओगे, आ रहा है कि नहीं समझ में। लेकिन अपने को पता है क्या कि रो में कितने वस्तु है, नहीं पता है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, बचपन में क्या सिखाते थे टीचर कि अगर जो चीज़ नहीं दिया है उसको क्या मान लो, एक्स मान लो। तो हम लोग ये मान लेते हैं कि पंक्ति में कितने वस्तु हैं, एक्स वस्तु है, तो नंबर ऑफ रो भी कितने हो जाएंगे, एक्स हो जाएंगे। और हमको दिया क्या है कि टोटल, टोटल नंबर ऑफ वस्तु कितने हैं, 324 है, मतलब एक्स इंटू एक्स बराबर 324 दिया है।
ये नहीं समझ में आता यार, इतना ही बस तो समझना था आपको। तो x square is equal to three twenty four. उसके बाद तो आपको मैं कल बताया ही था कि आपको कम से कम कितने तक का स्क्वायर याद होना चाहिए, तीस तक का। तो आपको पता होगा ये किसका स्क्वायर है, एटीन का स्क्वायर है। तो आंसर क्या आ गया, एटीन आ गया। तो एक पंक्ति में कितने वस्तु है, एक पंक्ति में अट्ठारह वस्तु हैं। ठीक है, आया कि नहीं समझ में? एकदम आसान क्वेश्चन था, ये आपको बनना चाहिए था, अगर नहीं बना है तो। अब आगे क्वेश्चन दे रहा हूँ, अगर नहीं बना लिखो क्वेश्चन। एक विज्ञापन कंपनी किसी मोहल्ले के, एक विज्ञापन कंपनी किसी, समझना ना क्वेश्चन को, ये सब फालतू में लिखे रहता है। आ, किसी मोहल्ले के प्रत्येक मकान, मकान कहाँ गया, मकान में उतने उत्पाद, उत्पाद पेश करती है जितने, जितने उस मोहल्ले में मकान हैं। फिर उसके पास पांच उत्पाद बच जाते हैं। ठीक है, यदि मोहल्ले में कुल पच्चीस मकान हैं तो उसके कुल उत्पाद, देखो बनाओ इसको कितने हैं, बन जाता है। ठीक है, नहीं तो मैं तो बना ही रहा हूँ, है ना, पॉज करके बनाओ। उसके पास कुल उत्पाद कितने थे लिखना ना, है नहीं, कितने थे। ठीक है, एक विज्ञापन कंपनी है, कोई मोहल्ला है, मोहल्ला मतलब क्या हो गया, वो एरिया हो गया, है ना। मोहल्ले के प्रत्येक मकान में, प्रत्येक मकान में वो उत्पाद पेश कर रहा है, वो मतलब वो उत्पाद दिखा रहा है, सेल्समैन होगा होगा समझ लो ऐसा। तो जितने उस मोहल्ले में मकान है वो किसी एक घर में उत्पाद भी उतना ही दिखाता है। ठीक है, मतलब मान लो कि मोहल्ले में पचास मकान है तो किसी भी एक घर में जा रहा है, हर एक घर में वो पचास उत्पाद दिखा रहा है।
अब यहाँ समझ में आ गया होगा, उसके पास पाँच उत्पाद बच जाते हैं, लेकिन ऐसा करने से उसके पास पाँच उत्पाद बच जाते हैं। यदि मोहल्ले में पच्चीस मकान है, ठीक है, अच्छा मोहल्ले में मकान कितना है ये भी बता दिया है, मोहल्ले में अगर कितने मकान है, पच्चीस मकान है, तो उसके पास कुल कितने उत्पाद हैं, ठीक है, उसके पास कुल कितने उत्पाद हैं, तो पच्चीस का स्क्वायर कितना होता है, छः सौ पच्चीस, लेकिन पाँच उत्पाद उसके बच जाते हैं, मतलब हर एक मकान में वो पच्चीस पच्चीस उत्पाद दिखाएगा, ठीक है, क्योंकि मकान भी कितने हैं, पच्चीस हैं, लेकिन जो पच्चीसवां मकान है उसमें वो पच्चीस उत्पाद ना दिखा के वो सिर्फ बीस उत्पाद दिखा पाता है, क्योंकि पाँच उत्पाद अच्छा बच जाते हैं बोल रहे हैं, बच जाते, कम पड़ जाते बोलता तब बीस, लेकिन बच जाते हैं मतलब ये समझ लो कि जो लास्ट जो पच्चीस नंबर का मकान था उसके पास वो कितने पच्चीस नहीं तीस उत्पाद दिखा दे रहा है उसको, ठीक है, क्योंकि उसके पास पाँच उत्पाद बच जाते हैं, तो पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस प्लस पाँच कर दो ना यार, सीधी बात, तो उसके पास कितने उत्पाद है टोटल, उसके बाद कितने उत्पाद है, छः सौ तीस उत्पाद है। एकदम आसान क्वेश्चन था, ठीक है, एकदम आसान क्वेश्चन था। एक वैसे ही क्वेश्चन मैं होमवर्क दे देता हूँ, इसको आप लोग बना लेना, उसके बाद आज की छुट्टी है ना। लिखना जल्दी से, एक सेना नायक, एक सेना नायक, इसको मैं नहीं बनाऊंगा, आप लोग बनाना है ना। सेना नायक वैसे ही क्वेश्चन है, समझना और बनाना। सेना नायक अपने सैनिकों से पंक्ति बनाता है। सेना नायक मतलब लीडर है, पूरा पूरा नहीं लिख रहा हूँ, अपने सैनिकों की क्या बना रहा है, पंक्ति बना रहा है। सैनिकों की क्या बना रहा है, पंक्ति बना रहा है। और कितनी पंक्ति बनाता है, कितनी पंक्ति बनाता है, जितने, जितने प्रति पंक्ति में, मतलब जितने एक रो में, जितने एक रो में सैनिक है उतने ही वो क्या बना रहा है, पंक्ति बना रहा है। समझ में आ गया, जितने एक रो में क्या है सैनिक हैं उतने ही क्या बना रहा है वो रो बना रहा है, ठीक है, सेम क्वेश्चन है। तो इस प्रकार उसके पास कुल मिला के ये वाला लाइन याद रखना, उसके पास क्या हो जाता है कि पांच सैनिक कम पड़ जाते हैं। ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या था, पांच अधिक उत्पाद थे, इधर पांच सैनिक क्या हो गए हैं, कम पड़ गए हैं, ठीक है। यदि, यदि टोटल सत्रह रो हैं, टोटल अगर सत्रह पंक्तियां हैं तो बताइए कि कुल सैनिक कितने हैं, ठीक है ना। टोटल जो सैनिक हैं वो बता दो भाई जल्दी से, ठीक है। तो ये I think ये क्वेश्चन बन ही जाएगा, बस फॉर्मेलिटी है, आप लोगों को समझ में आना चाहिए। अगर आज का क्लास अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग कल के लेक्चर में। Thank you.